Hello my beautiful souls, welcome back to my channel tarot with shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइज, ये एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तभी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि आप जिस भी पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में रहे हो, जिसके लिए भी आप इतने परेशान हो, वो उसके साथ आपका कनेक्शन आखिर है क्या? आप लोग ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, Soulmate से कनेक्शन में हो, या आप Karmic कनेक्शन में हो? ठीक है, आज हम इस पर रीडिंग करने वाले हैं क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर्स पर वीडियो बनाए हुए हैं। एक ही हो सकता है एक क्वेश्चन आपके दिमाग में ये भी चलता हो कि आपका कनेक्शन ट्विन फ्लेम है, Soulmate है या Karmic है। तो चलिए आज हम इस पर रीडिंग करने वाले हैं। सो पाइल नंबर वन में रखा है मैंने manifestation and pile number two में रखा है मैंने कंपैटिबिलिटी। सो आप चाहें एक, आप जो भी पाइल आपको पसंद आता है आप उस पाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये है manifestation pile number one and pile number two है कंपैटिबिलिटी। सो जो भी पाइल आपको समझ में आता है आप उस पाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं। पाइल का टाइम जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे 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 दूंगी। सो आप उस पाइल पर जाकर अपनी रीडिंग को देख सकते हैं। सो ठीक है गाइस, रीडिंग को करते हैं हम स्टार्ट। हेलो पाइल नंबर वन, तो जिन्होंने भी पाइल नंबर वन मैनिफेस्टेशन को चूज किया है, चलिए हम आपकी रीडिंग को स्टार्ट करते हैं कि आपका कनेक्शन कौन सा है। आपका कनेक्शन ट्विन फ्लेम का है, Karmic का है या सोलमेट्स का है। ठीक है, प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स का जो कनेक्शन है, जिन्होंने भी पाइल नंबर वन को चूज किया है, उनका जो भी कनेक्शन है वो कौन सा कनेक्शन है? ट्विन फ्लेम का कनेक्शन है, Soulmate का कनेक्शन है या फिर Karmic कनेक्शन है? प्लीज बताइए एंजल्स, जिन्होंने भी मैनिफेस्टेशन को चूज किया है उनका कनेक्शन कौन सा कनेक्शन है? डेथ कौन सा कनेक्शन है प्लीज बताइए angels. Temperance, Knight of Pentacles, Five of Cups, Wheel of Fortune, Page of Cups, Seven of Cups, प्लीज बताइए एंजल्स, कौन सा कनेक्शन है मेरे व्यूअर्स का? Seven of swords, nine of wands, page of pentacles, दो कार्ड्स और लेते हैं, three of cups, king of wands and moon, king of cups. Okay, चलिए गाइज रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों का जो कनेक्शन है वो मुझे एक स्पिरिचुअल कनेक्शन लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेंस और मून आए हैं, यहाँ पर एंजल प्रेजेंट है, तो कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है गाइज आपका, ठीक है। राइट now guys मुझे इस कनेक्शन की हालत कुछ ठीक दिखाई नहीं दे रही। आप लोग एक डिवाइन कनेक्शन के साथ डील कर रहे हो, ठीक है। सो मे बी ये ट्विन फ्लेम या Soulmate हो सकता है, बट uh, यहाँ पर गाइज मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि uh, आप लोग जिस भी पार्टनर के साथ डील कर रहे हो, पास्ट में उसने आपके साथ बहुत ज्यादा you know ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत तकलीफ दी है। लिटरली आपके पार्टनर्स ने आपके साथ चीटिंग की है, ये चीटिंग करके भाग गए, आपको बैक स्टेप करके भाग गए, आपको धोखा दे के भाग गए, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये जो भी पार्टनर रहे हैं आपके, इन्होंने आपको लिटरली बैक स्टेप किया है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। क्योंकि पास्ट में गाइज आपके पार्टनर्स के पास काफी ज्यादा ऑप्शन थे। सो गाइज इन्होंने सही ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं किया। मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने आपके ऊपर किसी थर्ड पार्टी को चूज किया है, किसी थर्ड पर्सन को चूज कर लिया यहाँ पर। सो, इतने सारे ऑप्शंस होने की वजह से आपके पार्टनर के माइंड में क्लियरिटी नहीं थी, इन्होंने आ, किसी और को चूज कर लिया। उसके बाद गाइज यहाँ पर नाइन ऑफ वेंड सिखा रहे हैं कि आप लोगों ने बहुत अकेलापन देखा है अपनी लाइफ में, ठीक है। ये इस पार्टनर्स की चीटिंग के बाद आप बहुत ज्यादा अकेला फील कर रहे थे खुद को, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि आप लोग खुद को कैसे संभालें। तो कहीं ना कहीं बहुत तकलीफों का सामना आप लोगों ने किया है, ठीक है। उसके बाद गाइज मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो भी पार्टनर हैं, ठीक है, उन्होंने आपके साथ भले ही कुछ भी क्यों ना किया हो, लेकिन आपके कनेक्शन, अभी आपका जो भी कनेक्शन है वो पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। क्योंकि मुझे आपके पार्टनर्स ना आपके साथ ये सब करने के बाद काफी ज्यादा रिग्रेट में दिखाई दे रहे हैं। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो ऐसा लग रहा है कि काफी ज्यादा दुखी और काफी ज्यादा तकलीफ में आपके पार्टनर्स हैं। इन दो कप्स को जो आप लोगों की कप थे, इनको छोड़कर आपके पार्टनर्स खुश नहीं दिखाई दे रहे हैं मुझे।
सो गाइज मुझे ऐसा यहाँ लग रहा है कि आपके कनेक्शन में एक ट्रांसफॉर्मेशन की जरूरत थी, एक सेपरेशन की जरूरत थी, ताकि आप लोगों को एक दूसरे की वैल्यू समझ में आए। एक इस, इस कनेक्शन में आप लोगों का you know जरूरत था यहाँ पे कि आप लोगों को समझ में आए कि आगे आप लोगों को कैसे बढ़ना है, ठीक है। आप लोगों के हो सकता है आप लोगों के बीच में इतनी मैशअप हो गया था, इतनी लड़ाइयाँ हो गई थी, इतनी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी कि एक ब्रेक देना जरूरी था। सो इस कनेक्शन में एक ट्रांसफॉर्मेशन लिखा था और यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड है, सो जो कि दिखा रहा है गाइस कि आप लोगों के कनेक्शन में एक न्यू बिगनिंग होनी है, ठीक है। इस कनेक्शन में एक न्यू बिगनिंग होनी है। डेथ के बाद व्हील ऑफ फॉर्च्यून भी है, सो यहाँ पर एक न्यू बिगनिंग इस कनेक्शन में होनी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में सब कुछ खराब हो चुका है अभी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर न्यू बिगनिंग के कार्ड हैं। आपके जो भी पार्टनर्स हैं वो हो सकता है आपसे उम्र में छोटे हों या फिर ये इतने इमेच्योर और बचकानी इनकी हरकतें हैं, स्टबन हरकतें हैं कि आप लोगों ने काफी ज्यादा अपने पार्टनर्स के साथ रहकर झेला है। मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर पेज ऑफ कप्स और पेज ऑफ पेंटिकल्स को देख के। लेकिन आने वाले टाइम में आपके पार्टनर्स आपको ऑफर देंगे, कॉल मैसेजेस करेंगे अगर नहीं बात कर रहे अभी, ठीक है। आने वाले टाइम में आपके पार्टनर्स एक मैच्योर पर्सन में कन्वर्ट हो जाएंगे, एक स्पिरिचुअल पर्सन में, एक आपकी जो भी डिवाइन काउंटर पार्ट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मुझे क्लियरली गाइज ये कनेक्शन एक स्पिरिचुअल कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सो गाइज आप लोग जिसके साथ भी डील कर रहे हो उसका आपके साथ एक डिवाइन कनेक्शन तो डेफिनेटली है, ठीक है। सो, आप लोगों के आप लोगों का जो भी कनेक्शन है इसमें जो भी प्रॉब्लम आई है आपके पार्टनर्स ट्रांसफॉर्मेशन के बाद किंग ऑफ वैंड्स में चेंज हो जाएंगे। आप लोग अपनी लाइफ में काफी ज्यादा एंजॉय करोगे, सेलिब्रेट करोगे और आप लोग एक बैलेंस में आ पाओगे, एक प्रॉपर बैलेंस में आ पाओगे, ठीक है। आपके पार्टनर्स <clears throat> आपकी तरफ रिटर्न आएंगे। सो, यहाँ पर कार्ड्स क्लियर हैं गाइस कि आप लोगों के कनेक्शन में अभी कुछ ठीक नहीं चल रहा, पर इस कनेक्शन में इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है with wheel of fortune and death, ठीक है। राइट now आपके पार्टनर्स में मन में काफी ज्यादा हिडन फीलिंग्स हैं, काफी डिसेप्शन भी उनके दिमाग में है, ठीक है। अब वो अपनी बातों को खुलकर बताते नहीं है। सो आने वाले टाइम में आपको ये भी देखने को मिलेगा। सो गाइस मुझे ऐसा लगता है कि आप किसी पर्टिकुलर पर्सन को काफी समय से मैनिफेस्ट कर रहे हैं और यही वो पार्टनर है जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, जिसके साथ आपका कनेक्शन खराब हो चुका है, उसके साथ आप लोगों का कनेक्शन आने वाले टाइम में जरूर बनते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये इंसान आपका डिवाइन काउंटर पार्ट मुझे यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है गाइस। आप लोग एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में हो। चलिए यहां से देखते हैं और क्लियर। प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स जिन्होंने भी पाइल नंबर वन मैनिफेस्टेशन को चूज किया है उनका कनेक्शन कौन सा कनेक्शन है। Solitude, universe, Suffering in silence, firm foundation, financial and material changes, hope, wisdom, destiny, positive movement forward, spiritual strength. यहाँ से है temptation, devil. Okay so guys, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स ना अभी आप लोगों के कनेक्शन में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। डेविल एनर्जीज आपके कनेक्शन में है, आप लोग अकेलेपन से डील कर रहे हो। सफरिंग इन साइलेंस का कार्ड है, आप लोग अकेले में सफर कर रहे हो। आप लोग बहुत मजबूत बनकर, फर्म फाउंडेशन का कार्ड है, मजबूत बनकर खड़े हुए हो। फाइनेंशियली भी आप लोगों को लॉस मुझे दिखाई दे रहा है। आपने काफी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ बनाई हुई, आप एक डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हो। लेकिन गाइज यहाँ पर ये चार कार्ड्स जो हैं, wisdom, destiny, hope and universe, so ये जो क्लियरली दिखा रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में अभी पूरी होप है। ये कनेक्शन मुझे डेस्टाइंड कनेक्शन दिखाई दे रहा है और इस कनेक्शन को खुद यूनिवर्स सपोर्ट कर रहा है। सो इस कनेक्शन में पूरी होप है और ये कनेक्शन में ये कनेक्शन मैरिज तक जा सकता है डेफिनेटली, ठीक है। राइट नाउ मुझे इस कनेक्शन में काफी ज्यादा डेविल एनर्जीज दिखाई दे रही हैं। कोई बात नहीं, लेकिन डेविल कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि यूनिवर्स भी यहाँ पर आए हुए हैं। सो गाइज, uh, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए and thank you guys. Hello pile number two, तो जिन्होंने भी पाइल नंबर टू को चूज किया है कंपैटिबिलिटी, चलिए आपकी रीडिंग को करते हैं हम स्टार्ट। क्या कनेक्शन है आपका, प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स जिन्होंने भी पाइल नंबर टू को चूज किया है उनका जो कनेक्शन है वो कौन सा कनेक्शन है, क्या उनका कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है या कोई ऑर्डिनरी कनेक्शन है। Ace of swords, seven of swords, knight of pentacles, devil, six of swords, ace of cups, queen of swords, two of cups, Three of Pentacles, Queen of Cups, Death, Justice and Three of Cups. Okay, चलिए गाइस इस पाइल नंबर टू की रीडिंग को करते हैं हम स्टार्ट कि पाइल नंबर टू का जो कनेक्शन है वो क्या है। सो गाइज आप लोगों का कनेक्शन यहाँ पर Soulmate सा कनेक्शन निकल कर आया है। आप लोग जिस भी पार्टनर के साथ डील कर रहे हो वो Soulmate है आपका, ठीक है, आपका कंपैटिबल पार्टनर है। आपने कंपैटिबिलिटी को चूज भी किया है, सो वो आपका कंपैटिबल पार्टनर है, ठीक है। राइट now इस कनेक्शन की सिचुएशन ये है कि आप लोगों के कनेक्शन में कोई थर्ड पर्सन इन्वॉल्व है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स हैं और क्वीन ऑफ कप्स हैं, ठीक है। सो ऐसा लग रहा है कि एक तो आप हो और एक कोई थर्ड पर्सन आपके कनेक्शन में एंट्री ले चुका है जो कि डेविल है, ठीक है, जो कि डेविल है आपके कनेक्शन में, कोई नेगेटिविटी है आपके कनेक्शन में, क्योंकि आप लोग एक डिवाइन कनेक्शन में हो। सो डिवाइन कनेक्शन इतनी ईजी से ईजिली you know इतने ईजिली जो डेविल होते हैं वो इतनी ईजिली इस कनेक्शन को जुड़ने नहीं देते, नेगेटिव एनर्जीज परेशान करने लगती हैं। सो ऐसा लग रहा है कि इस कनेक्शन में कुछ ना कुछ नेगेटिविटी है। उसके बाद क्वीन ऑफ सोर्ड्स आई हैं एंड क्वीन ऑफ कप्स यहाँ से निकल कर आई हैं, जो कि क्लियरली दिखा रहा है कि आप लोगों के कनेक्शन में कोई थर्ड पर्सन इन्वॉल्व है, ठीक है। थर्ड पर्सन आपके पार्टनर्स हो सकता है कि ऐसा भी हो सकता है कि आपके पार्टनर्स किसी थर्ड पर्सन के साथ, थर्ड पार्टी के साथ इन्वॉल्व हों, ठीक है। बॉटम से भी थ्री ऑफ कप्स है, यहाँ से भी थ्री ऑफ पेंटिकल्स है। सो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स किसी के साथ इन्वॉल्व हैं, आपके पार्टनर्स आपके साथ चीटिंग करके चले गए, बैक स्टेप करके चले गए किसी थर्ड पार्टी के लिए आपको, क्योंकि और ये जो थर्ड पार्टी है ना गाइस, जिसके लिए आपको बैक स्टेप किया गया है, काफी ज्यादा कंट्रोलिंग है आपके पार्टनर का। इस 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 जो जो क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, इसका जो हाथ है ना एक तरीके से आपके पार्टनर्स की गर्दन पर है, एक तरीके से मैं बोलूँ तो काफी कंट्रोलिंग ये पर्सन है जो भी है। अगर आपके पार्टनर की मतलब आपकी लाइफ में कोई भी थर्ड पर्सन नहीं है आपके पार्टनर्स की लाइफ में, तो ये मदर हो सकती हैं जो इतनी डोमिनेटिंग है, जिनके पीछे, जिनकी वजह से या जिनके कहने पर आपके पार्टनर्स ने आपके साथ मूव ऑन किया और आपको चीटिंग करके भाग गए इतना प्यार होने के बाद भी। गाइज ये Soulmate का कनेक्शन है, डिवाइन की ब्लेसिंग इस कनेक्शन को है। आपके पार्टनर्स आपसे उतना ही प्यार करते हैं, उतना ही चाहते हैं जितना आप अपने पार्टनर से प्यार करते हो, जितना आप अपने पार्टनर्स को चाहते हो। तो प्यार की यहाँ पर कोई कमी नहीं है, आप बहुत प्यार करते हो अपने पार्टनर से, लेकिन आपके पार्टनर से आपको ना चुनकर किसी क्वीन ऑफ सोर्ड्स को चुन लिया, किसी कंट्रोलिंग लेडी को चुन लिया, तो अब चुन लिया है तो यही उस कनेक्शन में परेशानी क्रिएट की हुई है। उसके बाद यहाँ पर फैमिली समाज भी एक बहुत बड़ी वजह है आप लोगों की दूरी की, ठीक है। यहाँ पर मुझे इस वाली पाइल में मुझे ऐसा लग रहा है कि इस ये वाला जो कनेक्शन है ये काफी डीप कनेक्शन है, लेकिन इस कनेक्शन में भरपूर डेविल्स हैं, भरपूर। देखो डेविल वहां भी निकल कर आया था, डेविल एनर्जी वहां भी थी, वो भी एक स्पिरिचुअल कनेक्शन निकल कर आया था पाइल नंबर वन में भी। लेकिन पाइल नंबर टू में यहाँ पर मुझे काफी सारी चीजें ऐसी दिखाई दे रही, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने बहुत ज्यादा इस कनेक्शन में सफर किया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर डेथ डेथ और जस्टिस दिखा रहे हैं कि इस कनेक्शन का ट्रांसफॉर्मेशन तो होना है, इस कनेक्शन में जस्टिस होना है। आपके पार्टनर्स अगर किसी के साथ चले गए हैं इस क्वीन ऑफ सोर्ड्स के साथ, तो ये गाइज आपके पार्टनर्स का जो भी है वो Karmic पार्टनर है, ठीक है। उसके साथ आपके पार्टनर्स का कर्मा है। इस कनेक्शन में जब भी, भी आपके पार्टनर्स उस पर्सन के साथ अपने कर्मा को टोटली क्लियर कर लेंगे, इस कनेक्शन में जस्टिस होना है, इस कनेक्शन में डिवाइन खुद जस्टिस करेंगे, डिवाइन खुद इंटरवेन करेंगे। और ये जो कार्ड आया है डेथ का, सो आपके पार्टनर्स you know दोबारा से ट्रांसफॉर्म होंगे और आपकी तरफ रिटर्न आएंगे, आपके साथ रिकंसिलिएशन करेंगे। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में आप हो सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिख रहा है, दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर्स आपकी तरफ एक्शन लेंगे और आपकी तरफ आएंगे। ये कार्ड्स एक्शन के कार्ड्स भी यहाँ पर निकल कर आए हैं। आप लोग काफी ज्यादा एंजॉय करोगे अपनी लाइफ में और आपके पार्टनर्स आपको क्लियरिटी भी देंगे और अपना ये प्यार भरा कप भी आपको ऑफर करेंगे, आपके साथ न्यू बिगनिंग होगी। सो ये जो रीडिंग है वो बहुत क्लियर रीडिंग निकल कर आई है कि Soulmates का कनेक्शन है आपका, लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन इस कनेक्शन की ठीक नहीं है। इस कनेक्शन में ट्रांसफॉर्मेशन भी आना था और जस्टिस भी इस कनेक्शन के साथ होगा, डेफिनेटली होगा। मेजर अरकाना यहाँ पर प्रेजेंट है। आपके कनेक्शन में थर्ड पार्टी के नाम पे मदर इशू दिख रहा है, कोई थर्ड पर्सन भी है और फैमिली समाज सोसाइटी भी यहाँ पर बनी हुई है थर्ड पार्टी, ठीक है। सो कोई बात नहीं, जस्टिस आया है तो फिर सब एक लाइन में लगेंगे गाइस। जब डिवाइन आते हैं तो फिर किसी के क्या मजाल की कोई आ जाए। जब डिवाइन आते हैं अपनी तलवार लेकर तो फिर ऐसे ऐसी कराएं सब, ठीक है। डिवाइन के आगे कोई नहीं, इसीलिए मैं कहती हूँ डिवाइन को सरेंडर कर दो, डिवाइन से बेटर आपको कोई नहीं दे सकता। और देखते हैं। सो गाइज ये कनेक्शन आपका जो भी है, जिस भी पार्टनर के साथ आप डील कर रहे हो, एक Soulmate का कनेक्शन है। एम्प्रेस हैं गाइज, आप एम्प्रेस हैं एक। Patience and planning, spiritual strength, बार बार गिर रहा है तो ले ही लेती हूँ मैं। थ्रोट चक्रा तीन बार गिरा है।
थर्ड आई चक्रा, ये दो चक्रा भी काफी निकलते रीडिंग में, थ्रोट और थर्ड आई। इसका मतलब है कि आपके पार्टनर का थ्रोट और थर्ड आई पता है गाइस ऐसे ही है। ये भी दो कार्ड्स आए हैं यहाँ पे अगेन, यहाँ पे सोलमेट्स डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आप लोग ना सोलमेट्स के कनेक्शन में हो। यहाँ पर क्लियर रीडिंग निकल कर आई है ये वाली। Light, victory and success, okay, double six, triple six present है, angel number, stand your ground, destiny, बड़ी खूबसूरत कार्ड्स हैं। और यहाँ से कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन, यहाँ से सफरिंग एंड साइलेंस। ओके ठीक है गाइस, चलिए बताती हूँ मैं। सो, यहाँ पर गाइस मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के, आप लोगों का जो कनेक्शन है वो डेफिनेटली एक सोलमेट्स का कनेक्शन यहाँ पर निकल कर आया है और आप लोग एक दूसरे की डेस्टिनी में लिखे हुए हैं। डेस्टिनी का कार्ड है, सो आप लोग एक दूसरे की डेस्टिनी में लिखे हुए हो। इस कनेक्शन को विक्ट्री भी मिलेगी, आपके पार्टनर्स आपके लिए स्टैंड भी लेंगे। अभी राइट now आपके और आपके पार्टनर्स का ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, इस कनेक्शन में लाइट भी आएगी। आप अपने पार्टनर्स के लिए एक एम्प्रेस हो। पेशेंस एंड प्लानिंग का कार्ड है, सो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, प्लानिंग को डिवाइन कर रहे हैं। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आप दोनों ने बनाई हुई है। मेंटल कन्फ्लिक्ट भी आप लोगों को रहता है माइंड में, कभी आप अपने पार्टनर्स के बारे में काफी अच्छा सोचते हो और कभी आपको उन पर गुस्सा आ जाता है, आपको ऐसा लगता है कि कैसा इंसान है। थ्रोट चक्र और थर्ड आई पर आप लोगों के पार्टनर्स के काम चल रहा है। हो सकता है कि आपके पार्टनर्स एक्सप्रेस करने में थोड़े कम हो, बातों को एक्सप्रेस नहीं करते, बताते नहीं हैं, जल्दी कुछ भी शेयर नहीं करते आपसे। थर्ड आई मतलब इसका मतलब है कि आपके पार्टनर्स का विजन क्लियर करने की कोशिश करेंगे डिवाइन की, बता सकें कि आपके साथ एक सोल कनेक्शन है। सो यहाँ पर क्लियरली एक सोल कनेक्शन निकल कर आया है। सो पाइल नंबर टू, आप लोगों ने जिन्होंने भी कंपैटिबिलिटी को चूज किया था, आप लोग एक सोलमेट के कनेक्शन में हो और ये कनेक्शन मुझे डेस्टाइन कनेक्शन दिख रहा है। इस कनेक्शन को विक्ट्री मिलेगी, आपके पार्टनर्स इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आपके लिए स्टैंड लेंगे। स्टैंड योर ग्राउंड का कार्ड भी है। थर्ड चक्रा भी ओपन करेंगे, अपने आप खुलकर सारी बातें बता देंगे कि उनकी जिंदगी में, उनकी लाइफ में आपकी क्या जगह है। थर्ड आई भी ओपन होगा, इनको समझ में आएगा कि आपको ये भुला नहीं सकते, आपके साथ एक सोल कनेक्शन है। और ये भी बताएंगे कि आप ही इनकी लकी चार्म हो, ठीक है, आप इनकी लाइफ में अगर नहीं हो तो ये कुछ भी नहीं है, या आपके अदर हाफ है, ठीक है। सो मुझे यहाँ पर डिवाइन काउंटर वाली पूरी पूरी फीलिंग आ रही है इस रीडिंग को करने में। और पाइल नंबर वन की रीडिंग भी चाहे तो आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। पाइल नंबर टू की भी रीडिंग काफी ज्यादा खूबसूरत निकल कर आई और मुझे बहुत अच्छा लगा ये रीडिंग करके। सो गाइज, आप लोगों के दिमाग में अगर ये वाला क्वेश्चन भी था कि आपका कनेक्शन क्या है, ठीक है, आप लोग किस कनेक्शन के साथ डील कर रहे हो, क्या कोई Karmic इंसान तो नहीं है, तो गाइज पाइल नंबर टू ये आपका कोई Karmic कनेक्शन नहीं है, ये आपका एक डिवाइन कनेक्शन है, एक Soulmate का कनेक्शन। आपके पार्टनर्स पास्ट की मेमोरीज को ही हमेशा याद करते रहते हैं और आपकी तरफ वो भी इस टाइम खुश नहीं है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइज।